और टेक्निकल एग्रीकल्चर में आपका स्वागत है। हम आज सीआरआई पे बात करेंगे। सीआरआई होता क्या है और कब आता है? मोस्टली ये गेहूँ के लिए है सीआरआई, जिसे हम क्राउन रूट इनिशिएशन बोलते हैं। मोस्टली सबको पता है कि तीस बीस से तीस दिन के बीच में गेहूँ को पानी लगाते हैं। पर मेरे किसान भाई को ये नहीं जानते कि तीस से बीस दिन के बीच में पानी क्यों लगाना ज़रूरी है। वैसे तो छः मेथड छः बार पानी देना होता है गेहूँ को, लेकिन पहली स्टेज ऐसी होती है जो क्राउन रूट इनिशिएशन होती है, जिसे हम सीआरआई बोलते हैं। उसकी फुल फॉर्म हम डिस्प्ले पर दिखाए होंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि आज प्रैक्टिकल के तौर पर हम आपको सीआरआई दिखाएँगे और कब, कितना और कैसे कितना पानी लगाना होगा। आइए देखते हैं। ये है गेहूँ का फील्ड और इसमें आप देखते हैं सबसे पहले गेहूँ एक उखाड़ कर प्रैक्टिकल के तौर पर। मोस्टली सबसे पहले हम एक वीट का जो पेड़ है पौधा है, उसे उखाड़ेंगे और उसमें आपको दिखाएँगे। हम इस पेड़ को ही ले लेंगे। ये सबसे पहले हम इसे ही उखाड़ते हैं और आपको दिख रहा होगा, इस पर तो क्राउन रूट आ चुकी है, लेकिन हम अभी हम दूसरा पौधा लेंगे, उसमें आपको दिखाएँगे, जिसमें अभी क्राउन रूट स्टार्ट हुई है। शायद इसमें हो। हाँ ये रही। जिसे आपको दिख रहा होगा कि ये जो ये ये आप देख रहे होंगे। अगर इस हिस्से की बात करें, ये ये इसमें मोटी मोटी गांठ है, इसे तो बोलते हैं हम क्राउन। और जो यहाँ से जड़ निकलने वाली है, ये ये यहाँ से, ये ये हिस्सा, ये होता है रूट। और इनिशिएशन बोलते हैं शुरुआत को। आप अगर बात करें अगर बात करें जो ये निचली रूट होती है, वो टेम्परेरी रूट होती है, क्योंकि जब हम क्राउन रूट से पहले की जो रूट होती है वो टेम्परेरी होती है, क्योंकि ये वाली रूट कुछ समय बाद ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये रूट चलती है, ये यहाँ से जो ये रूट है, क्राउन वाली रूट, ये रूट चलती है और यहीं से फूट होती है, यहीं से कल्ले जिसे हम टिलरिंग बोलते हैं, यहीं से स्टार्ट होती है। यहाँ से पता लगता है कि हमारी कितनी पौध या कितनी फूट यहाँ से निकलेगी। तो सबसे पहले अगर हम इस की बात करें तो इसमें हम कितनी देखते हैं, यहाँ से देखेंगे, देखो इसके अंदर से यहाँ से चल रही है, इसमें हम देखें कितनी है इस पौधे में, एक, दो, तीन और चार, इसमें चार निकली हुई है। बल्कि अभी ये मेरे सामने तीस दिन का गेहूँ है और इसमें चार ड्रिलिंग निकल चुकी है, हम जिसे बोलते हैं कल्ले। तो चार कल्ले इसमें से निकल चुके हैं। तो हम आपको अभी दूसरे फ़ील्ड में भी दिखाएँगे। अब हम दूसरे फ़ील्ड में चलते हैं, वहाँ आपको अच्छे तरीके फ़िलहाल हम दूसरे फ़ील्ड में आ चुके हैं और हम आपको दिखाएँगे जैसे कि ये आपको दिख रही होगी, क्योंकि यहाँ से मिट्टी का कटाव होकर दूसरी तरफ़ बह चुका है तो इसलिए तो ये तो है टेम्परेरी रूट और ये है क्राउन रूट। जो टेम्परेरी रूट होती है, वो ज़मीन के कम से कम तीन से चार सेंटीमीटर अंदर होती है, जैसे कि ये आप देख रहे हैं क्राउन रूट, वो जो क्राउन रूट ओपन होती है, ये जब तक गेहूँ पकता है जब तक रहती है, लेकिन जो टेम्परेरी रूट होती है वे तीस दिन तक ही होती है, उसके बाद डिकम्पोज हो जाती है और यहाँ से हमारी ड्रिलिंग निकलनी स्टार्ट होती है। और कुछ बंदे से बोलते हैं ना, कुछ बंदे ऐसे बोलते हैं कि हमारे उसमें गीलापन है खेत में, तो उससे हमें नीचे का कोई मतलब नहीं होता, ऊपर हमारी ड्रिलिंग स्टार्ट होती है। यहाँ इस पोर्शन में आपको दिखा दूँ, इस पोर्शन में, इस पोर्शन में ड्रिलिंग स्टार्ट होती है। इस अगर हम बात करें इस पोर्शन से ड्रिलिंग स्टार्ट होती है, इसी से ही क्राउन रूट निकलती है। इससे ये यहाँ से क्राउन रूट निकली, ये टेम्परेरी होती है, ये टेम्परेरी कुछ समय बाद ख़त्म हो जाती है। ये वाली रूट, ये वाली रूट कुछ समय बाद ख़त्म हो जाती है और क्राउन रूट चलती है, जिसे हम सी आर आई बोलते हैं। कि पानी हमें इसलिए देना चाहिए और इतना पानी देना चाहिए क्योंकि ये ऐसी स्टेज होती है, यहाँ न्यू नवी जो रूट होती है उनका जन्म होता है और पानी कम देना चाहिए जिससे कि गलन कम हो। ऐसा नहीं है कि पानी दुनिया भर का दे दिया और कुछ समय बाद ऑटोमेटिक जो क्राउन रूट होती है वो डिकम्पोज हो जाती है। टेम्परेरी तो होती ही होती है। तो फ़िलहाल हमें इतना ही जी इतना ही पानी दे, क्योंकि क्राउन रूट ज़मीन के ऊपरले सरफेस होती है मोस्टली। आप ये देख रहे होंगे, ये ये दिख रहा होगा, ये क्राउन रूट है और ये टेम्परेरी रूट है, ये अंदर घुसी हुई है, क्राउन रूट ऊपर है ज़मीन की, तो हमें इतना ही पानी देता है। और हम अगर और हम उसकी बात करें उसकी बात करें कि तीस दिन में पहले इरिगेशन में देना क्या चाहिए, तो सबसे अच्छा तो यूरिया के साथ जिंक हो या फिर सल्फ़र हो। सल्फ़र भी अच्छा काम करती है, जिंक से अच्छा काम करती है सल्फ़र। तो मेरे हिसाब से तो मेरे हिसाब से क्या अगर पढ़ाई के साइंटिफिक तरीके से देखे जाए तो सल्फ़र और जिंक दोनों अच्छे हैं। तो फ़र्स्ट इरिगेशन में हम फ़र्स्ट सिंचाई में हम सल्फ़र और यूरिया मिला के गिर सकते हैं, तो आपकी फ़सल अच्छी होगी। क्योंकि सल्फ़र में ऐसे एलिमेंट जो होते हैं, जो डी एक्टिव एलिमेंट होते हैं, उन्हें भी एक्टिव करती है और जो अदर यील्ड उपज करने वाले तत्व होते हैं वे मौजूद होते हैं। तो मेरे किसान भाइयों से यही गुजारिश है कि समय में आपको नहीं दिया जाता, लेकिन फार्मर क्या करता है, दो से तीन बार पानी दे देता है। एक स्टेज दूध की, जिसे हम मोस्टली लोकल लैंग्वेज में दूध स्टेज बोलते हैं, दूध लोकल लैंग्वेज में दूध स्टेज बोलते हैं, लेकिन उसे बॉइलिंग बोलते हैं। तो उस स्टेज में पानी देना ज़रूरी है, लेकिन हम आपको छः के छः छः के छः मेथड में बताएँगे क्यों और किस तरह पानी देते हैं। आपने सी आर आई मेथड देखा, फिर हम कुछ जब नेक्स्ट इरिगेशन आएगा हम उसके बारे में भी आपको बताएँगे। और मेरे भाई किसान भाइयों से निरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना मत भूलें।